कि यह अप्लाइब कि नवश्कार कि इंडो थाइ न्यूज पे मैं शंबू शिखर आपका स्वागत करता हूं और तक्नीकी कारणों से आपसे जुडने में एक आधा मिनट की कुछे देरी हुई है लेकिन आपसे जुड चुका हूँ तो आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं आभाबहर करता हूं और जितने भी दर्शक जुड चुके हैं उनका बहुत-बहुत जी sound इसका कट रहा है G आईए दोस्तों शुरू करते हैं हसी के सफर को इंडो थाई न्यूस पे बहुत सारे मित्र जो जुड़ चुके हैं पांच लोग अभी देख रहे हैं और उन सब का मैं यहाँ पे हार्दिक स्वागत करता हूं अभी नंदन करता हूं चार लाइने पहले आपको हासे वेंकी सुना देता हूं मैं एक हासे का कभी हूँ आप सब जानते हैं और इस लॉकडाउन के सफर में इस कॉरिंटीन के सफर में हम लोग हसते हुए मुस्कुराते हुए अपने आपको अपने समय को अच्छे ढंग से बिताएं तो मैं आप लोगों के बीच में हूँ मैं आप लोगों को सुनाता हूँ चार लाइने आप लोगों को संभवता मेरी आवाज पहुच रही होगी तो मैं आप सब को चार लाइने सुनाता हूँ आनंद लीजिएगा मनहुस से चहरों को सदा डाटता हूँ मैं कम की बदलियों में भी खुशी चाटता हूँ मैं भाता नहीं मुझको कोई चहरा उदास सा बस इसलिए ही सबको हसी बाटता हूँ मैं तो हमारे आसपास हास्य का जो टाइम है वो ऐसे ही बीता रहें हमारे आसपास का महल कैसा है सब चीजे कैसी चल रही है देश दुनिया कैसा काम कर रहा है मैं चार लाइने आपको और सुनाता हूँ जितने भी दर्शक जुड़ चुके हैं उनका बहुत बहुत आभार करता हूँ बहुत बहुत स्वागत करता हूँ और चार लाइने से हमारे आसपास का महल कैसा है और पहले चार लाइने की हमें कोरिंटीन का पीरेड कैसे भीताना चाहिए रोज सुभा योगा करलो और तब जाकर जलपान करो बच्चों से बाते करलो और बड़ों का भी सम्मान करो रोज नए पकवान पकोडे खाने में मिल जाएंगे रोज नए पकवान पकोडे खाने में मिल जाएंगे लोकडाउन में घर बैठे पतनी का ही गुणगान करो लोकडाउन में घर बैठे पतनी का ही गुणगान करो लोकडाउन में घर बैठे पतनी का ही गुणगान करो तो यह लोकडाउन का पीरड हम लोगों का ऐसे हस्ते गाते हस्ते खिल खिलाते बीत जाएगा मच्चार लाएने आप लोग की कमेंट्स मुझे नहीं मिल रहे हैं दोस्तों अगर जो लोग सुन रहे हैं अभी लगबग 60 के आसपास लोग मुझे सुन पा रहे हैं आप लोग जरा एक पार अगर मुझे कमेंट्स भेज देंगे अपने आपके कमेंट्स मुझे आने लग जा है आस पास का महल कैसा है और आनंद ली जी चार लाइनों का इखान मिया तो घर जी इखान मिया तो घर बैठे बुरके में टाका लगा रहे पहली बार ये मिश्रा जी अपने बच्चों को खिला रहे स्वेता शर्मा गुपता जी आ गई है फ्रॉम डेली से आपका भी बहुत स्वागत है स्वेता जी खान मिया तो घर बैठे बुरके में टाका लगा रहे पहली बार ये मिश्रा जी अपने बच्चों को खिला रहे शर्मा जी खईनी के साथ में ताल अकेले बजा रहे वर्मा जी तो बालकनी में कपड़े धोके सुखा रहे तो राकेश दुबै जी विने युनियाल जी सभी मित्री जो जुड़ चुके हैं वावा रंजन गुपता जी डांस करते हुए आ गए हैं सो से जादा लोग जुड़ चुके हैं इंडो थाई न्यूस पर आप सभी का बहुत बहुत मैं धन्यवाद भी करता हूँ कि आप ल सगातार कई हफतों तक चलेगा सटेडे संडे को आप लोगों के बीच में हम लोग आते रहेंगे इस तरह से आप चार लाइने और सुनिये ब्यूटिफुल सॉंग धन्यवाद जैकी एहमद जी बहुत-बहुत सांदार चल रहा है रमेश मुसकान जी ने भी जोइन कर लिय जी आपका बहुत-बहुत स्वागत हैं मैंचार लाइनि निजाभ आपको और सुनाता हूं कि इस कुरेंटेन का पीरट हमें कैसेड़ल के अ ход कैसे भी चाइस सुनिए कि भी एक सो बच्चो नोग जुड़ चुके हैं कर भॉट भा लो बच्चों से बातेशए हैं कुछ बच्चों से बाते कर लो कुछ घर में आटा गुंद वालो लेटे लेटे जो भी आरो बदन दर्द से पीडत हैं जाके चौक चौराहे पर वो पुलिस से जाड़ा लगवालो तो पुलिस से जो जाड़ा है वो लग जाएगा एक बार में तो कुरोना का बूत उतर जाएगा आप लोग बहुत आनंद ले रहे हैं उन सब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कनिका अमारे बीच में जुड़ी हुई है कनिका जी स्वागत है आपका बहुत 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 शांदार मैं चार लाइने और सुनाता हूँ डेड़ सो से ज्यादा लोग अमारे बीच में जुड़ चुके हैं इस हास से का सफर को हम और आगे ले चलते हैं इंडो थाई न्यूस के इस चैनल से मैं आप लोगों के बीच में हूँ अभी इंडोनेशिया में भी लोग देख रहे हैं और भारत में भी लोग देख रहे हैं जो लोग विदेशों में हैं उन्हें भी मैं बहुत बहुत उनके मंगल स्वास्त की कामना करता हूँ और जो लोग भारत में हैं उनके भी मैं स्वास्त की कामना करता हूँ चार लाइने आपको हास से वेंग की सुनाता हूँ आपको आ पहले जनता करपी हुआ था आप सबको याद होगा लेकिन चार लाइने और आप सुने मेरे एक अलग अंदाज में जिस अंदाज के लिए पूरी दुनिया में मैं जाना जाता हूं पूरी दुनिया के लोग जो हैं जिसके लिए मुझे प्रेम देते हैं पहले से अधिक और भी वो मीन हो गई बातों में वो पहले से अधिक मीन हो गई मौका मिला तो दो से भले तीन हो गई सुमित और छा भाई मौका और चोटु शर्मा जी मौक स्वाती जी मौका मिला ख़निका राजपुद जी हां जी थाइलेंड से शुशील चौबे जी कि बातों में वो पहले से अधिक मीन हो गई मौका मिला तो दो से भले तीन हो गई मॊकेश गौतम भाई कि करते ते से ने टायज जिसे इश्क से अपने जाने वो किसका संग कॉरेंटीन हो गई जाने वो सीमा बनसल जी हाई जी कैसे हैं सीमा जी मैं बहुत अच्छा हूँ और बहुत सारे मित्रों ने अचानक से जॉइन कर लिया है देखिए और काफी लोग उनका मैं बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ जितने भी लोग जुड़े हैं उनको मैं इस लॉक्डाउन के पीरेड में हसनी हसाने के लिए इंडो थाई न्यूस के इस बैप पॉर्टल पर आप लोगों के साथ में हूँ हर शनीवार और रभीवार को देश के, भारत के कई कभियों को चुना है और वो आपके बीच में आते रहेंगे विनैय उनियाल जी कह रहे हैं आज तो बहुत सुन्दर लग रहे हो क्या बात है सुन्दरता देखने वाले की आख में होती है ये आपकी आख में है केवल जाजी राहूल जाजी वेदान श्तिरपाटी जी बहुत अच्चे इतियास हमेशा याद रखेगा जब इंदुस्तान में दुखदर था तब आप लोग को असा रहे थी धन्यवाद सर मेरी बेटी का नाम ले लीजिए प्लीज रश्मिता बंसल ओके एलो बिटिया रश्मिता बंसल कैसी हो आप ममा को खूब तंग कर रही हो ना करते रहना आपकल तो चुट्टी में हो एकदम सर पे चड़ जाओ चार लाइन सुनना आनंद लेना हसी हमारे आसपास विगरी हुई है हमें कहीं जाने की जोरत नहीं है चार लाइन नहीं है हास से कि आप लोगो पाथचीत तो दोस्त होती रहेगी शुभम सिंग ने जोएन कर लिया है सुधी भोला जी आ गये है सौरब उपाद्याई नहीं अरे वहाँ सौरब उपाद्याई इन्होंने भी जोएन कर लिया है राहुल सानी जी रंजन गुक्ता जी कमल आगने जी कल्यान सिंग जी बहुत बढ़िया सीमा जी ने थेंक्यू सर कह दिया है सीमा जी क्या बात है इश्रार मेकैनिक ने क्या बात है आशी इस्तिवारी 208 लोग जुड़ चुके हैं इस बैप पोटल से मुझे उम्मीद नहीं थी कितने सारे लोग जुड़ जाएंगे रोबिन जी क्या बात है शंबु माहराज आती सुन्दर लग रहे हो आप धन्यवाद धन्यवाद चार लाइन और सुनिए कि भगवान मेरा साथ आप यू भी निभाना किसमत के खेल में मुझे ऐसे भी जिताना राहुल की तरा चाहे बीत जाए जवानी लेकिन बुड़ापे में अनुप जलोटा बनाना लेकिन बुड़ापे में अनुप जलोटा बनाना जो रद नहीं हुआ कभी दोस्तों जितने लोग जूड़े हैं सब एक एक बार चला कमेंट करते चलिया आप लोगे कमेंट आते रहते हैं तो लगता रहता है कि वावाई मिल रही है माधव राई प्रणाम अरे माधव बैया प्रणाम प्रणाम की हाल जै देखिए इंडोनेशिया के पेजबों और मेतली में की हाल जै माधव जै ठीक ने माधव राई जी हमारे मितलांचल के बहुत बड़े गायक बहुत बड़े गौरब 200 क्या आसपास लोग जुड़ आज कुर्ता बहुत ही लेलिंदार पहने है अरे वाह रेनू जी रेनू जी नमस्कार रेवरु मुस्कान जी नमस्ते कैसी है आप जी मैं आपकी तकलीव को समझ सकता हूं संजय शर्मा जी बहुत बड़िया अगर आप बहुत अच्छर सुन्दर सहली है आपकी बहुत बड देख रहे हैं तो मैं पूरी दुनिया के लोगों को इस समय पर हसाने के लिए नमस्ते बैया नमस्ते इस कॉरिंटीन के पीरिड को बिताने के लिए हस्ते गाते हम लोग बिताएं चार लाइन यह सुनिए इस पर आपको और मजाएगा कि जो रद नहीं हुआ कभी पर मिट रहा हूँ मैं योगा किये बिना ही कितना फिट रहा हूँ मैं कुछ यू असर रहा है मेरी मा की दुआ में सब पिट गए जहां पे वहां हिट रहा हूँ मैं सब पिट गए जहां पे आज तो दूले लग रहे हो हेमंत वैशनव इसरार जी तालिया बजा दी है आपने सुपर्फ रिया कुमारी सुपर्फ ताली बजाते हुए धन्यवाद दिले धर्द को कम बहुत अच्छे काश मुक्य मंत्री आप हो जाएं अरे सर धन्यवाद नी इस मनीश रंजन जी सर एक पर केजरीवाल को पर कुछ सुना दीजी अचलिये जो भी कहूंग सचीन ए साल की कसम ताजा बन दामाद हूं ससुराल की कसम महंगाई कमारा हूं रोटी दाल की कसम महंगाई कमारा हूं रोटी दाल की कसम मैं आम आदमी हूं के जिरीवाल की कसम मैं आम आदमी हूं के जिरीवाल की कसम और चार लाईने सुनिए आपको याद होगा वह 370 हमारे देश में खतम हुई 370, 370 खतम हुई तो जेल में आशा राम बापु ने राम रहीम को मिठाई कि लाई 370 जिस दिन खतम हुई सुन्दर कटारिया जुर चुके हैं विजयतिवारी जी चंदन उपाद्याए भाई बहुत बढ़िया निरंजन प्रदान जी बहुत सारे लोग जुल गए हैं सबका मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ हमारा बारत से जुड़े की नहीं यह राम रहीम को मिठाई खिलाई राम रहीम ने इक्षाधारी बाबा को खिला दी इक्षाधारी बाबा ने रामपल को खिला दी जब सभी बाबाओं ने मिठाई खाई तो कैदियों ने पूछा, बोले बाबा, यह 370 के खतम होने पर तुम क्यों खुश हो रहे हो, बाबा बोले बेटा जब 370 खतम हो सकती है तो ची 70 भी हो सकती है, बाबाओं की भी अपनी अपनी आस है, तो साहब सबका यह अपना अपना इसाब किताब है, 370 तो खतम हुई 377 खतम हुई, मैंने चार लाइने लिखी, कि भगवान 377 आनंद लीजिए, कि लिम का समझ के लाए थे माजा निकल गया, ताजे की थी तलाश तो बासा निकल गया, कानून क्या बदला खुली रिष्टों की हकीकत, कानून क्या बदला खुली रिष्टों की हकीकत, चाची समझ के लाए थे चाचा निकल गया, चाची समझ के लाए थे चाचा निकल गया, रंजन गुप्ता ने पिंड कमेंट किया है, कि शहीद सेनिकों पर भी कुछ सुना दीजिए, जी बिलकुल, शहीद सेनिकों पर भी सुनाएंगे, बस इसके अभी चार लाइने सुनीए, इसके बाद सहीदों के उपर, चार लाइने में आप लोगों को सुनाता हूं, आप आनद लीजिए, शहीतों को सबस्पहले प्रणाम करता हूं, कि उन्होंने अपने जीवन को दे करके, अपने जीवन की जो सबसे बड़ा आज की तारीक में, हमारे हिंदुस्तानी नहीं पूरी दुनिया में जिस वलिदान को स्रेष्ट वलिदान माना जाता है वह है कि कोई सैनिक अपने देश की रक्षा करते हुए शहादत को प्राप्त करता है वह देश के दुश्मनों से लड़ते हुए अपने आपको कुर्वान कर देता है उच्चतम सहात जिसे कही जाती है इससे बड़ी कुर्वानी कुछ और हो नहीं सकती है मैं उनको बहुत-बहुत प्रणाम करता हूँ चार लाइने आपको हास से बेंग पर सुनाता हूँ दारू बंद हो गई दिल्ली में तो दिल्ली चले गए सुशील चौबे जी क्या बात है रहे सर आपको तो मेरा चुटकुला भी याद है क्या बात है बहुत अच्चे चंदन जी कोच रुपन दत्ति दत्त जी आईए सर सुनील व्यास भाई जुड़क चुके हैं चार लाइन सुनगे आनंद लीजिये चार लाइनों का हर दगय पर हमारे देश में हास से बेंग फैला हुआ है लिम का समझ के लाए थे माजा निकल गया ताजे कि थी तलाश तो बासा निकल गया कानून का बदला खुली रिष्टों की हकीकत चाची समझ के लाए थे चाचा निकल गया चाची समझ के लाए थे मैं तीन बार बोल दिया चात पनिंच की चाती वाला सुना दो आप सुनते ही नहीं वेंकटे शरमा जी अभी मेरे पास आया ऐसा इतने सारे कमेंट आप लोगों के आचुके हैं तो दीरे-दीरे किसी लोगों के कमेंट रह जाते हैं कुछ बच जाते हैं दोस्तों से ज़्यादा लोग है सब कमेंट कर रहे होंगे तो सब को मैं नहीं पढ़ पाऊंगा लेकिन आपकी है मैं सुना देता हूं 56 वाले इतियास में मुकाम नाया गड़ ही जाता है शादी के बाद भी भी अगर साथ ना रहे सीने का नाप इंच इंच बढ़ ही जाता है तो दोस्तों आप लोग ऐसे ही कॉरिन्टीन में रहे तो चीनी को जामा करके फिर इसे गन्ना बना दूँ मैं तो अद्बूती कभी हूँ जी संस्कृत क्या ध्यापका है जितने लोग जूर चुके हैं दोस्तो एक बार इस पोस्ट को शेर करते हुए चलिए हमारे इंडो थाई न्यूस के इस बैप पोर्टल को शेर करते हुए चलिए इसको जोइन करते हुए चलिए रोज आप लोगों के बीच में हम कुछ न कुछ अच्छी अच्छी चीजे नहीं नहीं चीजे ले करके आपके लिए लाएंगे ही और सटेडे संडे को तो खासकर भ सुनाता हूँ लोग कह रहें डमरू कहा है तो डमरू यही कही होगा डमरू अभी आ जाए मैंने कह दिया है और कहते ही जो है डमरू अब मेरे पास आ जाएगा आपी तो सुनिए गा निदी चौधरी जी ने जोहन कर लिया है बंटी जी श्री शंबुशिगर जी दोला इने शादी के उपर शादी के उपर में जुनाएंगे सुनिए साब चींदी को जमा करके फिर इसे गन्ना बना दूं राहूल गांदी देश के प्रधान मंत्री बनेंगे इसमें कुन सा अलंकार है मैंने का जी असंभव अलंकार है हिंदी क्या ध्यापक फिर आ गए बोले आमंतरण और निमंतरण में क्या फर्क है मैंने का जो निमंतरण नीम के पेड़ के नीचे से दिया जाता है उसे निमंतरण कहते है जो आम के पेड़ के नीचे से दिया जाता है उसे आमंतरण कहते है अनिल गोयल जी भी जुड़ चुके हैं क्या बात है बहुत चांदार कभी और व्याज जी तो और भी बहतर कभी है हमारे बीच में सुनील व्याज जी सामान निग्यान के अधिया पका गए बुले राम नवी क्यों मनाई जाती है मैंने कहा क्योंकि आज के दिन भगवान राम आट भी पास करके नौमी में गए थे चीनी को जामा करे के फिर से गन्ना अंग्रेजी का ध्यापक आ गए बोले खुबसूरत लड़की को अंग्रेजी में क्या कहते है मैंने कहा जी I love you चीनी को जामा करे के फिर से गन्ना बना दूँ हिंदी का ध्यापक दुबारा आ गए दुबारा क्या दोस्तों तीवारा आ गए और उन्होंने जो सवाल कुछा उन्होंने तो कमाली कर दिया बोले वो लड़की दूर खड़ी है उसे अंग्रेजी में ट्रांसलेट करके अपने पास बुलाओ मैंने कहा प्लीस कम हेर बोले अब इसे वापस भेजो मैंने कहा अच्छा मैं बिहारी हूँ मुर्क नहीं एक बार जो पास में आगे उसे कौन भेजता है जी इनी को जामा करे के फिर इसे गणित का ध्यापक आगे बोले एक्स की वेल्लू बताओ मैंने कहा जी बोले एक्स की वेल्लू बताओ मैंने कहा जो हमें छोड़ कर चली गई हमारी नजरों में उसकी कोई वेल्लू नहीं है क्या बात है भाईया इंडो थाइ न्यूज थाइलेंड का है बैंकोक से पवन मिश्रा जी और उनकी टीम संचालित करती है जी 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 तो मैं पवन मिश्रा जी और उनकी पूरी टीम को बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूँ धन्यवाद इसलिए कि वह एक बहुत अच्छा काम कर रहे हैं सामचारों को प्रस्तुत करना तो एक बहुतरीन काम है ही विश्ची तोर से आज की तारिक में पत्रकारिता का बहुत बड़ा रोल है एक दुनिया के लोग तंत्र में चौथे स्तंब की तरह फोर्ट पिलर के कम हो सके वो इस कौरिंटीन पिरेट को एक बहतरीन तरीके से बिता सके वो लोग अपने आपके भीतर जितना ज्यादा आपसाद आ गया है उसको सेनेटाइज कर सके उसके लिए आपने इतना बढ़िया एक मौका रखा है कि शनीवार और रविवार को देश में जितने भी भारत के बहतरीन कभी हैं वो आप लोगों के बीच में आएंगे जिसकी शुरुआत मेरे से हुई है मैं पहले कभी के रूप में आप लोगों के बीच में हूँ और उसके बाद तमाम कभी आप लोगों के बीच में शनीवार और रविवार को इसी समय तीन बजे आप लोग मैं सच बता रहा हूँ दोस्तों दोस्त बोला यार मौका लगे तो शाधी कर ले मैंने कहा मौका ही लग जाए तो शाधी करके क्या करूँगा मैं तो बिहार कहा दूँए बिहारी एक्स्ट्रा इंटेलिजेंट होते हैं सच बता रहूं आपको एक्स्ट्रा इंटेलिजेंट होते हैं आपको कैसे ये कोई बात होती है बिल्कुल साथ मैं तो इलेक्ट्रोनिक शॉप पे गा मैंने जाके पूछा ये टीवी कितने का दे रहे हो बोला जी हम भीयारियों को टीवी नहीं देते मैंने का तुझे कैसे प बना कर रहा हूं हम भीयारियों को टीवी नहीं देते मैंने का ठीक है मत दे लेकिन यह बता तुझे पता कैसे लगता मैं भीयारी हूं बुला बेटा जिसे तुझे टीवी कह रहा है वो माइक्रोबेव है माइक्रोबेव को भी टीवी बताने का confidence जो बिहार लेकि आया चीन को जाओ मैं सच मता रहा हूं दोस्तों आपको हसी तो हमारे आसपास है। कम्प्यूटर के टीचर ने पूझ लिया कि आज कल कम्प्यूटर सेंच की पढ़ाए बहुतों ने लग गई यह पहले तो हमारे टाइम पे शुरू भी नहीं होती थी हमारे टीचर ने पूझ लिया में जावा कितने परकार के होते हैं मैंने कहा जी दो परकार के मर जावा, मिट जावा मर जावा, मिट जावा, मर जावा मर जावा, मिट जावा, मर जावा इश्क में दिल क्या जान भी नाम तरह कर जावा, मर जावा चीनी को जमा करके फिर से गन्ना बना दूँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ और अगर कही अडोस पड़ोस पड़ गया हो तो सोसलोजी का तो अपना तो साथ सुरू से ही ऐसा है लेकिन चलिए अब ये समय है आप से विदा लेने का बहुत अच्छा लगा आप लोगों के बीच में आ करके आप लोग अपना ऐसे ही ध्यान रखिएगा अपने आपको कॉरिंटीन में रखिएगा अपने परिवार का ध्यान रखिएगा अपने पडोसियों का ध्यान रखिएगा और हमारे इस इंडो थाई न्यूस से युही जुड़े रहिएगा हम हर शनी बार रवी बार आप लोगों के लिए हसी के ठहाके, कविताओं की गूंज, सहित्य की चमक ले करके आएंगे, कोरोना के इस लडाई में पूरा भिश्व एक मंच पर एक साथ है, मैं आज इस थाइलेंड के पेज से, इंडो थाई के पेज से मैं आप लोगों के बीच में हूँ, तो निश्चित तोर से पूरी दु दोते रहिए, बाहर नहीं निकल ये, जरूरी हो, तो मास्क पहन कर बाहर निकल ये, अपनी सुरक्षा सबसे पहले, क्योंकि हम सुरक्षित है, तो परिवार सुरक्षित है, परिवार सुरक्षित है, तो समाज सुरक्षित है, तो देश सुरक्षित है, देश सुरक्षित है तो बिश्व सुरक्षित है चलिए आप लोगों से लेता हूँ आभार आज के लिए धन्यवाद इदाई लेता हूँ जै हो जै भारत जै थैलाइंड सभी की एस बहुत परिया धन्यवाद जै हो जै हिंद